नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं वंदना सिंह। दर्शन शास्त्र, धर्म, साहित्य, वेद, पुराण और उपनिषद की अच्छी जानकारी रखने वाले, साथ ही एक समाज सुधारक और आध्यात्मिक गुरु स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कोलकाता में 12 जनवरी अठारह में हुआ था। इनका वास्तविक नाम नरेंद्रनाथ दत्त था। शिकागो में दिया गया उनका भाषण आज भी हम सबके बीच प्रसिद्ध है। शिकागो धर्म सम्मेलन में उन्होंने विश्व के सामने विश्व को भारतीय संस्कृति से परिचय करवाया था। आज राष्ट्रीय युवा दिवस है। युवाओं के सबसे बड़े प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस 12 जनवरी को हर वर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। स्वामी विवेकानंद के विचारों एवं आदर्शों को युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत हुए भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाए जाने की घोषणा की गई थी। इसके बाद वर्ष 1985 से हर वर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस के तौर पर मनाया जाने लगा है। आज उनके जन्म दिवस पर उनको याद करते हुए आज हम उनके विचारों को आपसे साझा करेंगे अपने चैनल के माध्यम से। त्याग और सेवा के बारे में स्वामी जी के विचार हैं। भारत के राष्ट्रीय आदर्श हैं त्याग और सेवा। उनका कहना है कि दूसरों के प्रति सोचने से, दुखियों का दर्द समझने से, उनके लिए काम करने से भीतर की शांति जाग उठती है और धीरे-धीरे हृदय में सिंह का सा बल आ जाता है। प्रतिज्ञा करो कि अपना सारा जीवन लोगों के उद्धार कार्य में लगा दोगे। स्वदेश भक्ति के विषय में स्वामी जी ने कहा था कि बड़ा काम करने के लिए मात्र तीन चीज़ों की आवश्यकता होती है: बुद्धि, विचार शक्ति और हृदय की महाशक्ति। यदि भारत के युवकों ने यह जान लिया कि भारत के दीन बंधुओं और गरीबों की समस्याएं हमारी समस्याएं हैं, तो समझ लो कि यही देशभक्ति की प्रथम सीढ़ी है। देशभक्ति का पहला पाठ है स्वदेश हितैषी होना। उठो, जागो और तब तक नहीं रुको जब तक लक्ष्य प्राप्त न हो जाए। शिक्षा के विषय में स्वामी विवेकानंद जी के विचार थे, शिक्षा विविध जानकारियों का ढेर नहीं है जो तुम्हारे मस्तिष्क में ठूस दिया गया है और जो आत्मसात हुए बिना वहाँ आजन्म पड़ा रहकर गड़बड़ मचाया करता है। हमें उन विचारों की अनुभूति करनी चाहिए जो जीवन निर्माण तथा चरित्र निर्माण में सहायक हो। यदि हम अपने जीवन में पांच परखे हुए विचार आत्मसात कर लें और उनके अनुसार अपने जीवन और चरित्र का निर्माण कर लेते हैं तो हम पूरे ग्रंथालय को कंठस्थ करने वाले की अपेक्षा अधिक शिक्षित हैं।
आज देश में धर्म के नाम पर हमारे बीच का सांप्रदायिक सौहार्द समाप्त होता जा रहा है। इस संदर्भ में स्वामी विवेकानंद जी के क्या विचार थे? आध्यात्म, अव्यक्त ब्रह्म। धर्म के बारे में विवेकानंद ने कहा है कि प्रत्येक आत्मा ही अव्यक्त ब्रह्म है। बाहरी और आंतरिक मन को संतुलित कर इसे अंतर्निहित ब्रह्म को, इस आत्मिक ब्रह्म को अभिव्यक्त करना ही जीवन का उद्देश्य है। वे कहते हैं, कर्म, भक्ति एवं योग, इनमें से किसी एक या इन तीनों के सम्मिलन से इस ध्येय को, उद्देश्य को प्राप्त किया जा सकता है और मुक्ति पाई जा सकती है। यही धर्म का सार है। और हम यहाँ पर हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई के नाम पर लड़ रहे हैं। वास्तविक रूप से देखा जाए तो धर्म हमारे अंदर का अनुशासन है, जो हमें अनुशासित रहना सिखाता है। आप कभी अपने ऊपर विचार करके देखें, आप अपनी दिनचर्या पर अगर गौर करें तो आप पाएंगे कि आप बहुत सारी बातें ऐसी करते हैं जो आपका धर्म आपको सिखाता ही नहीं है, आपको कहता ही नहीं है करने के लिए। हर व्यक्ति को सफल होने के लिए किसी गॉडफादर, किसी गॉडमदर या किसी पथ प्रदर्शक की आवश्यकता होती है। हम सबको ऐसा लगता है कि हमारे जीवन में किसी आ, किसी गॉडफादर का होना चाहिए जिससे हमें सफलता हासिल करने में बहुत ही आसानी होगी। अगर वास्तविक रूप में देखा जाए तो अगर हम सभी स्वामी विवेकानंद के संदेशों को, उनकी दी हुई शिक्षाओं को अगर हम अपनी दिनचर्या में उतारें तो शायद हमें किसी की भी आवश्यकता ना पड़े। और इस प्रकार हम एक सुखद राष्ट्र और एक नव राष्ट्र के निर्माण में अपना योगदान हम सब दे सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। चलते चलते चैनल को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जय हिंद।